जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है भाई बहनों आप सभी का Online Help यूट्यूब चैनल पर। भाई बहनों, यदि आपको नोट और सिक्के बेचना है तो इससे अच्छा वीडियो आपको यूट्यूब पर कहीं भी नहीं मिलेगा। जी हाँ भाई बहनों, यहाँ पर जो ये आप पुराने नोट और सिक्कों की दुकान देख रहे हैं, ये दुकान वाले आपसे पुराने नोट और सिक्के घर आकर खरीदेंगे। इसका जो मोबाइल नंबर है वो आपको आगे वीडियो में दिया जाएगा, तो आप वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, तभी आपको इनका मोबाइल नंबर और व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा। और इनका दुकान जो है काफ़ी ज़्यादा चलता है, जिस वजह से इनके पास नोट और सिक्कों की डिमांड जो है कभी कम नहीं होती है। यदि आप इस बायर से एक दो महीने बाद भी इस वीडियो को देख रहे हैं और तब भी आप कांटेक्ट करेंगे, तब भी आपके नोट और सिक्के सेल हो जाएगा। ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई इतना बड़ा दुकानदार हमारे पास वीडियोस बनाने के रिक्वेस्ट दिए हैं। तो भाई बहनों, आप लोगों से हाथ जोड़कर रिक्वेस्ट है कि अगर आपको नोट और सिक्के बेचना है तो ये वीडियो ज़रूर देखिए। यहाँ पर आपको बारह नोट और सिक्के अलग-अलग बताए जाएंगे, जिसके बदले आपको लाखों रुपए मिल सकते हैं। जी हाँ, लाखों रुपए आप कमा सकते हैं और वो भी घर बैठे अपने पुराने नोट और सिक्के को बेचकर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो में और मैं आपको सभी जानकारी एक एक करके दे देता हूँ। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी वार्निंग कि यदि आपको कभी भी नोट और सिक्के सेल करवाने के लिए कोई पैसा मांगता है रजिस्ट्रेशन के नाम पे या आधार ओटीपी, बैंक ओटीपी मांगता है, तो वो आपको शेयर नहीं करना है और पैसा तो बिल्कुल भी नहीं देना है, क्योंकि ये जो बायर है ये आपसे कोई भी पैसा डिमांड नहीं करेंगे। आपके द्वारा बताए गए एड्रेस पर बायर के लोग आते हैं और आपसे नोट और सिक्के लेने के बाद कैश में ही आपका पेमेंट कर देते हैं, तो आपको यहाँ पर इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो भाई बहनों, आगे वीडियो को आप लोग कंटिन्यू देखिए बिना एक भी सेकंड स्किप किए। अगर आप स्किप करके देखते हैं वीडियो को तो फिर आपको कोई भी फ़ायदा नहीं होगा और आप ऐसे यूट्यूब पर घूमते रह जाएंगे अपने पुराने नोट और सिक्के बेचने के लिए। क्योंकि बहुत दिनों से आपने देखा होगा कुछ ऐसे लोग हैं जिनके पचास साठ अलग-अलग चैनल होते हैं, जहां पर से आपको तरह-तरह की बातें बता दी जाती है, लेकिन कभी भी आपका नोट और सिक्का ना तो सेल हुआ होगा। इतना तो छोड़िए, वहां पर लोग आपको सही नंबर भी नहीं देते जिस पर कॉल लग सके। यहाँ पर जो नंबर आपको देने वाला हूँ उस नंबर पर कॉल करके जांच किया गया है कि यह नंबर चालू है या नहीं है, तो नंबर पे कॉल लग रहा है तभी जाकर आपको ये नंबर दिया जा रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और एक एक करके मैं आपको सभी नोट और सिक्के बता देता हूँ। लेकिन भाई बहनों, उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपके पास भाई बहनों कौन से पुराने नोट और सिक्के हैं जिसको आप सेल करना चाहते हैं, कितने दिनों से आप वीडियो देख रहे हैं यूट्यूब पर लेकिन आपके सिक्के सेल नहीं हुए, और कौन-कौन से सिक्के हैं जिसको आप सेल करना चाहते हैं। यदि आपको ज़रूरत है पैसों की और आप उसको सेल करना चाहते हैं तो ज़रूर से कमेंट करें। चलिए आगे बढ़ते हैं और मैं आपको एक एक करके सभी बारह नोट और सिक्के बता देता हूँ। देखिए भाई बहनों, सबसे पहले तो आप अगर आपके पास समय है तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। सबसे पहला जो यहाँ पर सिक्का आता है वो है इस तरह के छत्रपति शिवाजी महाराज वाले सिक्के। जी हाँ भाई बहनों, यदि आपके पास छत्रपति शिवाजी महाराज वाले सिक्के हैं तो आप इसको बेच सकते हैं, अस्सी हज़ार रुपये तक आपको मिल जाएगा। उसके बाद दूसरे नंबर पे आता है लुइस ब्रेल।
यानी कि जिन्होंने ब्रेल लिपि का आविष्कार किया था उन लोगों के लिए जो है, जो लोग देख नहीं सकते उनके लिए ब्रेल लिपि का आविष्कार किया गया था और इनके सम्मान में ये सिक्का जारी किया गया। तो ये लुइस ब्रेल वाले सिक्के भी आपको लाखों रुपए दिला सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट कॉइन बात करें तो सरदार वल्लभ भाई पटेल के वाले सिक्के हैं। ये सभी दो रुपये के कॉइन हैं जो भी आप अभी देख रहे हैं, ये सभी दो रुपये वाले सिक्के हैं। उसके बाद जो तीसरा सिक्का है वो है दिल्ली कॉमनवेल्थ गेम्स का, जो कि यहाँ पर देखिए दिल्ली 2010 लिखा हुआ है। ये आपको पाँच रुपये और दस रुपये में भी देखने को मिलते हैं। तो आपके पास कौन सा वाला है उस हिसाब से आपको उसकी कीमत मिलेगी, पचास साठ हज़ार रुपये नॉर्मली मिल जाती है। उसके बाद यहाँ पर चौथा जो सिक्का आता है वो है यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का सिक्का। जी हाँ भाई बहनों, यहाँ पर आप देखिए भारतीय रिजर्व बैंक और यहाँ पर प्लेटिनम जयंती लिखा हुआ है, यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक के पचहत्तर साल पूरे होने पर यह सिक्का जारी किया गया था। और भाई बहनों, ये सिक्का इतना ज़्यादा डिमांड में है कि आप सोच भी नहीं सकते। यदि आपके पास इसका एक रुपये वाला, दो रुपये, पाँच रुपये और दस रुपये यानी कि किसी भी वैल्यू का है भारतीय रिजर्व बैंक वाला सिक्का, तो आप उसको सेल करके लाखों रुपए प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद भाई बहनों नेक्स्ट जो सिक्का आता है वो है यहाँ पर देख सकते हैं सुभाष चंद्र बोस वाले सिक्के। जी हाँ, ये भी दो रुपये वाले सिक्के, सुभाष चंद्र बोस वाले सिक्के, और ये सभी स्मारक सिक्के कहे जाते हैं। जिस भी सिक्के के पीछे किसी चीज़ के स्मृति या किसी के स्मारक में जारी किया जाता है उसको हम स्मारक सिक्के या CommemorativeCoin बोलते हैं। तो यदि आपके पास इस तरह के सिक्के हैं तो आप इस सबको बेचकर लाखों रुपए प्राप्त कर सकते हैं और वो भी आपको घर बैठे मिल जाएगा। ना तो आपको किसी एग्जीबिशन के चक्कर काटने हैं और ना ही तो किसी एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। सीधा जो आपको व्हाट्सएप नंबर दिया जा रहा है उसी नंबर पर आपको अपने नोट और सिक्के की फ़ोटो क्लिक करनी है और उस पर सेंड करना है, और साथ ही इस नंबर पर आपको कॉल भी करके बात करनी है कि आपको कितने पैसे लास्ट में आपको मिलेंगे। जी हाँ, क्योंकि यहाँ पर जो पैसे हैं ये सिक्के के कंडीशन पे, वो कौन से ईयर का सिक्का है, इस सब पे भी डिपेंड करता है। तो आपको फाइनल जो कीमत है वो आपको जब आप कॉल करेंगे तब आपको बता दिया जाएगा। उसके बाद भाई बहनों यहाँ पर जो नेक्स्ट कॉइन आता है वो है बीस रुपए के कोणार्क चक्र वाले सिक्के। जी हाँ, यदि आपके पास बीस रुपए के कोणार्क चक्र वाले सिक्के हैं, जो कि यहाँ पर आप देखिए जिसमें कोणार्क चक्र यानी एक रथ का पहिया बना हुआ है, यदि आपके पास ये बीस रुपए वाला सिक्का है तो ये काफ़ी ज़्यादा रेयर है। जी हाँ, बीस रुपए के कोणार्क चक्र वाले सिक्के इतने रेयर है नोट कि आप इसको सोच भी नहीं सकते कि ये नोट आपको कितना ज़्यादा पैसा दिला सकता है। जी हाँ, बीस रुपए के कोणार्क चक्र वाले नोट की कीमत की बात की जाए तो भाई बहनों ये जो नोट है ये आपको दो लाख रुपए तक भी दिला सकते हैं। जी हाँ, बीस रुपए के कोणार्क चक्र वाले नोट की जो कीमत है वो ज़्यादा इसलिए हो गई है क्योंकि इसका डिमांड जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया। और जिस दुकान के बारे में आपको बताया गया कॉइन शॉप के बारे में, उनके पास तो इस नोट की काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रखी है। तो इसीलिए वो लोग बहुत जल्दी जितने भी नोट और सिक्के आपको बता रहे हैं वो सभी नोट और सिक्के ये लोग बहुत जल्दी परचेज़ करना चाहते हैं। तो आप जितना जल्दी इनसे संपर्क कर पाएंगे उतना ही जल्दी आपका सिक्का या नोट जो है वो सेल हो जाएगा।
उसके बाद भाई बहनों, यहाँ पर जो नेक्स्ट कॉइन आता है वो है श्री माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड वाले सिक्के। देखिए ये सिक्के आपको पाँच रुपये और दस रुपये के देखने को मिलते हैं। ये जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सिक्का दस रुपये वाला है, क्योंकि इसमें बाय मेटेलिक मेटल का यूज़ किया गया है। राउंड में यानी कि रिंग में कोई अलग मेटल है और बीच में अलग मेटल है। तो अगर आपके पास दस रुपये या पाँच रुपये वाले दोनों में से कोई सा भी सिक्का होता है भाई बहनों, तो उसकी जो कीमत है यहाँ पर लाखों रुपए में चली जाती है। जी हाँ, एक डेढ़ लाख रुपए तक आपको मिल सकते हैं ऐसे श्री माता वैष्णो देवी वाले सिक्के के बदले। कुछ लोग यहाँ तक बताते हैं कि उन्हें तीन लाख रुपए तक मिले हैं इस सिक्के के बदले। तो आपको भी ज़्यादा पैसा मिल सकता है। आप बायर को रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि आप उसको इतना पैसा हमें दीजिए, क्योंकि दूसरे लोगों को इतने ज़्यादा पैसे मिले। अगर बायर देने के लिए राज़ी हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको अगर जो कीमत बायर देने के लिए राज़ी है उस कीमत में अगर आप बेचना चाहते हैं तो आप बेच सकते हैं। आगे मैं आपको मोबाइल नंबर देने वाला हूं, जो भी इनका व्हाट्सएप नंबर है वो आपको आगे वीडियो में दे रहा हूं, तो वीडियो को कंटिन्यू देखते रहिए। उसके बाद भाई बहनों, यहाँ पर जो नेक्स्ट नोट आता है वो है पाँच रुपये के ट्रैक्टर वाले नोट, जो कि इस डिज़ाइन के है। जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर जो डिज़ाइन नोट के देख रहे हैं, इस डिज़ाइन के यदि आपके पास पाँच रुपये के ट्रैक्टर वाले नोट है तो आप इसको सेल करके साठ सत्तर हज़ार रुपये प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन भाइयों बहनों, यदि आपके पास इस डिज़ाइन के नोट नहीं बल्कि इस डिज़ाइन के पाँच रुपये के ट्रैक्टर वाले नोट है, जो कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, तो ये नोट आपको ज़्यादा कीमत नहीं दिला सकता, पच्चीस तीस हज़ार रुपये तक दिला सकता है, क्योंकि ये नोट बहुत बाद में जारी किया गया है, इसीलिए अभी बहुत ज़्यादा लोगों के पास इस तरह के पाँच रुपये के नोट है। तो भी अब अगर आपको पच्चीस तीस हज़ार रुपये भी ऐसे नोट के बदले मिल जाते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी बात है, क्योंकि भाई बहनों अगर आप इस नोट को लेकर किसी भी दुकान पर जाते हैं तो आपको कितना का सामान मिलेगा, पाँच रुपये का। लेकिन अगर आप इसको रेयर कॉइन और नोट के मार्केट में सेल करते हैं तो आप इसके बदले बहुत अच्छा पैसा प्राप्त कर पाते हैं। उसके बाद भाई बहनों, यहाँ पर जो नेक्स्ट नोट आता है वो है पीकॉक वाले नोट। दस रुपये की ये नोट है। देखिए दस रुपये वाले नोट है जिस पर मोर के जो है यहाँ पर चित्र बने होते हैं। किसी नोट में आपको एक देखने को मिलेगा, किसी में दो और किसी में तीन देखने को मिलेगा। तो यदि आपके पास एक मोर या दो या तीन, तीनों में से कोई सा भी नोट है तो तीनों ही नोट रेयर है और उसके बदले आपको बहुत अच्छी कीमत जो है यहाँ पर मिल जाती है। तो अगर आपके पास इस तरह के नोट है दस रुपए के पीकॉक नोट, तो इसके बदले आप दो तीन लाख रुपए भी प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि रेयर कॉइन मार्केट में इसकी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू चल रही है। तो भाइयों बहनों, यहाँ पर दो तीन और नोट और सिक्के आपको बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले यहाँ पर मैं आपको जो है इसका मोबाइल नंबर दे देता हूँ। जो भी शॉप ऑनर है इनका मोबाइल नंबर अभी आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, इसी नंबर पर आपको संपर्क करना है। यदि आप अपने नोट और सिक्के सेल करना चाहते हैं तो बिल्कुल इसी नंबर पे आपको संपर्क करना है, किसी भी अन्य नंबर पे संपर्क करने की आवश्यकता नहीं है। यदि आपको इस नंबर पे संपर्क नहीं होता है तो आप हमें कमेंट करके बोल सकते हैं कि इस नंबर पे कॉल नहीं लग रहा है, तो हम दूसरे वीडियो में आपको बताएंगे कि अगर उस नंबर पे कॉल नहीं लग रहा था तो आपको क्या करना है।
उसके बाद भाई बहनों जो यहाँ पर नेक्स्ट सिक्का आता हुआ है ब्रिटिश इंडिया टाइम के सिक्के। यदि आपके पास अंग्रेज ज़माने के सिक्के हैं, चाहे वहाँ पर जॉर्ज फाइव किंग का हो या सिक्स का हो या किसी भी तरह का ब्रिटिश टाइम के सिक्के हैं, तो वो आपको तीन लाख रुपए तक दिला सकते हैं। जी हाँ, जैसे कि ये देखिए वन क्वार्टर आना का है, एक आना का भी सिक्का होता है। यानी कि जब भारत पे अंग्रेज़ों का राज हुआ करता था उस टाइम जो सिक्के या नोट जारी किए जाते थे उस पर अंग्रेज़ राजा की तस्वीर होती थी। तो यदि आपके पास उस समय के कोई भी सिक्के या नोट मौजूद है तो उसको आप सेल करके बहुत अच्छा रकम प्राप्त कर सकते हैं, यानी कि लाखों रुपए प्राप्त कर सकते हैं। तो भाई बहनों इस वीडियो में जितने भी नोट और सिक्के आपको बताया हूँ, यदि आपके पास इनमें से एक भी नोट या सिक्का होता है तो दिए गए नंबर पर संपर्क कीजिए। यदि एक भी नोट और सिक्का नहीं है तो आप हमें कमेंट करके बोल सकते हैं कि इसमें जितने भी सिक्के और नोट आपने दिखाया उसमें से एक भी मेरे पास नहीं है। और यदि आपके पास इनमें से दो चार नोट और सिक्के हैं तो वो भी आप कमेंट करके बताइए कि जितने सिक्के और नोट मैंने आपको बताया उसमें से कौन-कौन से सिक्के और नोट आपके पास है।